सब्सक्राइब कीज़े एक रड़ा स्पराइच चैनल को और बेल आइकोन को दबाएगे लिटस टेक्नोलजी और फैक्ट वीजिओ सबसे पहले देखने के लिए दोस्ते आपको बहुत बहुत सबस्वाइब देखकोन इंफ्रेश्ट एक वीडियो में आज हम बात करने वाले एक बहुती लो कोस्ट और एक बहुती बहुती बहतरीन PC बिल्ट के वारे में यानि कि यह PC ऐसा होने वाला है जिसके अंदर आप कर पाऊगे भाई बहुती फास्पीड पे वीडियो रेंडरिंग एक बहुती हाइफाइ सफ्ट को चला पाऊगे पबजी में लाइफ स्टीम कर सकते हो और साली चाहत इसमें पबजी का PC वर्जिन भी आप खेल पाऊगे खेल इस वीडियो को लास तरह देखना आपको मैं स्की वैर में हर एक डिटेल बता हूँगा इसकी प्राइस भी आपको लास में बता दूंगा और चलिए शुरू करते हैं कि में रिजन सब्सक्राइब करते हैं बहुत ही बेसिक चीज से बेसिक चीज में आती है वहीं हमारा मदर बोड और में हम ले रहे हैं MSI H110M PRO VS PLUS SOCKET LGA 1151 मदर बोड को यह इसका खेर पूरा नाम था काफी लंबा चोड़ा नाम है अब इसकी प्राइस जो है वो है 3410 रुपीज की खेर जादा नहीं है इसे साब से मदर बोड काफी सारी चीज दे रहा है क्योंकि इसमें आपको सपोर्टेट है 6 जें इंटल कोर उसके पैंटीम और काफी साथ कुछ और प्रसेसर भी तो यह एक अच्छी बात है खेर आगे बढ़ते हैं इसमें आपको 32GB DDR4 RAM तक का सपोर्ट है और साज साथ इस भी है वह 3.1 Gen 1 और साटा में आपको लग जाएगा 6 Gbps तो यह एक ठीक तक स्पीड नहीं बहुत बहतनी स्पीड है खेर आगे बढ़ते हैं अब मदर बोड ले लिया है तो अब आपको ज़रुत पढ़ने वाली है उसके अंदर प्रोसेसर लगाने की तो प्रोसेसर के मामल मिल जाएंगे dual core तो भाई मेरे को लगता है यह sufficient है क्योंकि भाई एक तो हम मदर बोड ले रहे हैं ऐसा उपर से फिर हम लोग प्रोसेसर को ज़्यादा अगर हाई फाइल ले लेंगे तो वो उसको support नहीं करेगा इसलिए इंटल Pentium G4400 स्काइल एक dual core 3.3 GHz की साथ desktop प्रोसे ले लिया प्रोसेसर को ठंडा भी तो करने की ज़रुद है ना तो प्रोसेसर को ठंडा करने के लिए हमने लिया है एक liquid cooler वैसे तो मैं एक without liquid cooler मतलब नॉर्मल फैल ले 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 वाला था लेकिन फिर मैंने सोचा कि क्यों ना एक liquid cooler ही ले जया जाए तो इसमें मेरे को लगता ज प्रोसेसर को ठंडा करेगा अब तो पहले कैसे liquid जाएगा ठंडा liquid और फिर से जाएगा फैसे अफ फिर फिर फर फ्रकरबर फ्रकर फिर अब भड़तीर आगे हमने ले लिया है मदर बोर्ड उसके बाद उसका प्रोसेसर टना लेकिड क cock lat अब हमें जोड़ पढ़ती है एक रैम की तो रैम में हम भाई चूज करें एक 16GB की रैम DDR4 रैम जिसका नाम है Chorus Vigenius LPX 16GB अब भाई आगे का नाम अब स्वेम पढ़ लो फिदाल के लिए यह चीज में है कि मैंने क्यों लिया DDR4 की 16GB रैम जब कि मैं लें सकते था 88GB की मतलब आब काफे लोग बोलेंगे भाई motherboard के अंदर तो दो स्लोट्स है रैम के फिर मैंने 16GB की रैम क्यों ली चूज की तो भाई यह 16GB की रैम चूज करने के एक पीछे बात है क्योंकि पहली चीसता हम PUBG खेलने वाले तो 16GB की रैम चाहिए देन सेकेंडली जो में बात आती है इन फ्यूचर फॉर एक्जामपल कुछ लोगों का भी बजट हाई हो गया आप उनको लगता है कि भाई अपने जो पूरा PC है थोड़ा सा अप्ग्रेड कर लेना चाहिए जिसे भाई रैम की ज़रुत है वो रैम लगा सकता है या फिर भ भाई जब आपको दुबारा अप्ग्रेड करने की बारी आती तो आपको दो 16GB की रैम देनी पड़ती बट अब यहां पर आपके पास अलेडी 16GB की एक रैम है और एक स्लॉट खाली भी है इन फूचर अप्ग्रेड करना रहा तो भाई 1616 की दो रैम लगा दो इसमें मतलब हां वह पढ़ रही थी 15,000 की आसपास तो भाई देखो यार एक तो प्राइस में भी आपको फरक मिल जाता है यहां पर खेर बात कर लेते हैं हमने लगा दिया एक मदर वोर्ड उसके ऊपर हमने प्रोसेसर लगा दिया अब हमने रैम भी खरीद ली उसके बाद भाई यूए हर्ट की पर सेगेंड खेर अब इसका नाम भी काफी क्रीपी सा है जैसे सीगेट न्यू बारा कुड़ा स्टी थाउजन्ट देन डी एम 0110 वन टीवी 64 MB कैश साटा 6GB APS ये भाई इतना बड़ा नाम है इस आप पढ़ लीजे खेर यह जो में हार्डिक्स है ये काफी सफिश लोग नहीं है इसमें जो लोग सोच रहे होंगे अब तक मैंने बोला नी तो मुझे नहीं लगता भाई अभी आपको SSD की ज़रूत है क्योंकि हमें एक लोग को स्पीसी बनाना है जिसके अंदर आप चला सको PUBG को खेर आगे बढ़ते हैं इसमें हम SMPS यानी की पावर मतलब भाई इससे अब आपको जरूत नहीं पढ़ने वाली जहां तक मुझे लगता है क्योंकि हम लोग इतना कुछ लगा भी नहीं रहे नहीं तो इससे आप से सफिशेंट है 550W का उसके बाद भाई यह सब खरीड लिया हमने इतना सारा संबान खरीड लिया उसे रखने के कहीं पे भी तो जगत चाहिए तो वह भाई हम लोग ले रहे हैं के इस जिसका नाम है चिप ट्रोनेक्स GX 1000 V2 मिड टावर ATX भाई बहुत लंबा नाम है तो इससे पढ़ लिजे खैर इसमें आपको मिल जाएगा फ्रंट की तरफ दो LED रेड लेडी फैंस और सारी साथ ले लिए लेकिन उसके बागी components को भी ठंडा करने के लिए हमें इस case में तीन fan मिल रहे हैं तो यह एक अच्छी बात है और देखने में भी आप देख सकते हैं उसक्रीन पर भाई बहुत कूल लग रहा है खेर आगे बात कर लेते हैं भाई अब लास्ट में क्यूंकि हमने अ एक तरीके का harddix effort नहीं कर पाएंगे जैसे कि भाई मैं भी आपको बताता हूं एक है harddix जिसकी amount जिसकी cost है 5255 और दूसरा जो graphics card है उसकी cost है 16899 अब भाई देखा जाए तो इन दोनों graphics card के डालने से जैसे कि अगर आपने एक graphic card लगाया जो की है 5255 का यह है 2GB का DDR3 के सा पता इसका जो नाम है वो है MSI GT 710 2GD3 LP 2GB graphics card तो भाई यह भी sufficient रहेगा PUBG को चलाने के लिए I believe क्योंकि हमने already specification में काफी कुछ ले लिया तो इस लिए चल जाएगा कोई दिक्कत नहीं आएगी लेगिन भाई जिनने अपना futures game को भी देखना है मतलब भाई future में जो ज्यादा high graphics जिनने required होगी जिनने चलाना है भाई अल्टर सेटिंग्स के उपर उनके लिए चाहिए ASUS G4 GTX 1050 Ti 4GB DDR5 के साथ है यह जो graphics card है तो भाई यह आपका हर एग गीम चला देगा अल्टर सेटिंग्स के उपर तो भाई अब देखने वाली बात यह है कि आपका budget किसमें fit होता है भाई आप 16GB मत अब 16,000 के graphics card का afford कर सकते तो आप उसे लगा लो लेकिन अगर आपको पता है आप आपका जो budget है वो बहुत कम है तो भाई 5000 वाला भी sufficient है फिलाल के लिए लेकिन अब भाई कुछ लोग की बात है ना भाई कि अभी फिलाल नहीं है लेकिन in future हो जाएगा तो भ है तो बस यार मुझे लगता है मैं आपको PC के पार में sufficient एक PC बिल्ड बना दिया है अब जिन लोगों लगता है यह PC बिल्ड थोड़े ना रहा इसने तो मज़ा ही नहीं है कुछ तो भाई यार आप लोगों के लिए यूट्यूब ने एक इंदिजाम कर रखा है साथ चैनल को सुस्क्राइब करना क्यूंकि भाई improvement है तो मैं कर दूँगा कुछ वीडियो में improvement है कुछ मेरे बोलने में improvement है कुछ समझाने में कुछ नया समझाना चाहिए ता मुझे मैंने नहीं समझाया वो भी आब बता जाना मुझे नीचे comment करके उपर दिये पोल में मु अगर मैं graphics card 5000 वाले increase करूँ तो हो जाएगी 40,000 अगर मैं graphics card include करूँ भीया 16,000 वाला तो इसकी पूरी cost है वो हो जाएगी 41,000 तो यह सिर्फ CPU CPU की cost थी अब अगर बात करें हम भीया इसका monitor key इसका SM इसकी जो UPS है उसकी then keyboard mouse then headphone और भी कुछ accessories तो इसकी cost अगरीबन पहुँ जा है लेकिन भाई PUBG गेम भी छोटा नहीं है जो लोग यूटीब पर वीडियो बनाते हैं न कि विदाउट ग्राफिक कार्ड के PUBG को चलाओ यह करो वो करो तो भाई आप वो सब fake हैं तो भाई ऐसे fake के चक्कर में मत पड़ो अगर चलाना है कुछ चीज तो उसके लिए आपको original चीज खरिदनी पड़ेगी खैर बस भाई आज के लिए सिर्फ इतना है मैं मिलता हूं आपको एक नेक्स वीडियो में अब भाई नेक्स वीडियो पीसी बेल्ड होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए मुझे कमेंट से बताना क्योंकि भाई यह तो मेरे सबसे मैरे पहली वीडि और जब तक आप बोलोगे नहीं कितने का पीसी बेल्ड आपको चाहिए देखने के लिए तब तक मैं पीसी बेल्ड बनाऊंगा नहीं खैर एक मॉनिटर की ट्यॉप टैम मॉनिटर जो की काम से लेकर ज्यादा रेट तक होंगे वह वीडियो में बना दूँगा उसके लिए काफी सारी वीडियो आती रहती है इसलिए चैनल को सिस्क्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिए नीचे कमेंट कर दीजिए उपर जाके पोल में वोट कर दीजिए और भी या तब तक के लिए गुट बाइ ठीक किया स्टेवासम बी काइंड टू वन अदर